आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत Video Solution पाओ। Download now.
Hello students, our question is what type of fertilization takes place in a hen? अगर हम बात करें आपके fertilisation की, तो fertilisation क्या होता है? fertilisation आपकी वो बायोलॉजिकल प्रोसेस है जिसके अंदर हमें क्या देखने को मिलता है? फ्यूजन देखने को मिलता है आपका मेल गैमेट का और फीमेल गैमेट का। अब अगर हम बात करें आपकी जो हेन होती है, हेन के अंदर हमें क्या देखने को मिलता है? fertilisation जैसे आपके दो टाइप्स की होती है, इंटरनल एंड एक्सटर्नल। अब जो आपकी इंटरनल fertilisation है वो किसी फीमेल की बॉडी में होती है और एक्सटर्नल है वो फीमेल बॉडी से बाहर होती है। तो अगर हम बात करें हेन की, तो हेन के अंदर जो हमें fertilisation देखने को मिलती है वो आपकी होती है इंटरनल fertilisation. और ये जो आपकी fertilisation होती है ये आपकी कहाँ होती है? तो हेन का जो आपका ओविडक्ट होता है, हेन ओविडक्ट के अंदर ये हमें देखने को मिलता है और ये हमें देखने को मिलता है डायरेक्टली आपका जो ओव्यूलेशन की प्रोसेस के बाद। सो, हमारा जो क्वेश्चन है कि जो fertilisation होती है वो किस तरह की हमें देखने को मिलती है हेन के अंदर, तो fertilisation की प्रोसेस जो कि फ्यूजन होता है मेल और फीमेल गैमेट का, तो ये हमें हेन के अंदर देखने को मिलती है इंटरनल fertilisation. और इंटरनल fertilisation है वो आपकी हमेशा कहाँ होती है? फीमेल बॉडी के अंदर होती है। और फीमेल बॉडी के अंदर जो हेंस ओविडक्ट होता है इसके अंदर इसकी fertilisation की प्रोसेस होती है just after the ovulation. So this is all how this process is carried out with this. Thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।